Hello students, welcome back to PSC NIOS। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे twelfth NIOS introduction to law, जिसका कोड है 338, उसके सॉल्व असाइनमेंट को। और ये असाइनमेंट का सोल्यूशन होगा, अ, सेशन 24 वाले स्टूडेंट्स के लिए। मतलब अगर आपको अप्रैल 24 में एग्ज़ाम देने हैं तो आपको यही असाइनमेंट बनाना है, या फिर अगर आपको अक्टूबर 24 में एग्ज़ाम देने हैं तो भी आपको यही असाइनमेंट का सोल्यूशन तैयार करना है। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पहुंचती रहें। वीडियो को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके पास अदर सब्जेक्ट्स हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दूसरी वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप अपने असाइनमेंट बना पाओगे। PSC NIOS एक ऐसा एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो NIOS बोर्ड के बच्चों को टीच करता है, सपोर्ट करता है, and we have been helping guiding the students more than 14 years. जब आप हमारे ऐप से जुड़ते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो इसका आपका जो स्मार्ट स्टेप है वो आपको 95 प्लस का एग्जामिनेशन में स्कोर कराने में आपकी हेल्प करता है। Your trust, hard work and our guidance give you excellent marks. We provide you some extra benefits, जैसे कि अगर आपको NIOS से रिलेटेड प्रॉपर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारी कंसल्टेंसी सर्विस को ज्वाइन कर सकते हैं। कंसल्टेंसी सर्विस में हम आपको पूरे साल गाइडेंस भी देंगे, अपडेट्स भी देंगे और आपको Solved TMA Upload करके देंगे। इसके अलावा Solved Practical भी देंगे। अगर आपको NIOS की गाइड्स या बुक चाहिए तो आप हमसे Purchase कर सकते हैं और इन गाइड्स पर आपको 20% का डिस्काउंट भी मिलेगा। अगर आपको Handwritten TMA चाहिए तो भी आप हमसे Purchase कर सकते हैं और अपने असाइनमेंट बनवा करके हमसे Upload करवा भी सकते हैं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन आप हमसे इस नंबर पर Contact कर सकते हैं। आप हमारे ऐप को भी ज़रूर से डाउनलोड करके रखें। आपका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां पर आपको मिलता है NIOS की online classes, study material, important question answers, TMA, practical, exam updates. चलिए तो मैं आपको दिखा देती हूँ इंट्रोडक्शन टू लॉ का असाइनमेंट। जितने भी हमारे असाइनमेंट होते हैं वो एक्सपर्ट टीचर्स के थ्रू हम आपके लिए तैयार करवाते हैं, जिन पर आपको अच्छे Marks मिलते हैं। इसके अलावा मल्टीपल टाइम चेक करके असाइनमेंट ही आप तक पहुँचाए जाते हैं। सो देखिए, ये रहा पहला क्वेश्चन जिसका आंसर आपके सामने है। अगर आपको असाइनमेंट की इंपॉर्टेंस नहीं पता है कि TMA क्या है, इनको सबमिट करना क्यों ज़रूरी है, तो इस टॉपिक से लेकर रिलेटेड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो पहले क्वेश्चन का आंसर आपको 40 टू 60 वर्ड्स में देना है। यहाँ पर बी ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है और इसका आंसर आपके सामने है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन का आंसर भी आपको 40 टू 60 वर्ड्स में देना है। तो यहाँ पर भी बी ऑप्शन, बी ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है और आंसर आपके सामने है। थर्ड क्वेश्चन को भी आपको 40 टू 60 वर्ड्स में ही डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन है, इसका आंसर आपको लिखना है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की, जहाँ पर आपकी वर्ड लिमिट बढ़ जाएगी। यहाँ पर आपको 100 से 150 वर्ड्स में आंसर करना है। अगर आपको TMA की ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमसे इस नंबर पर Contact कर सकते हैं। ये नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, या फिर आप हमारे ऐप पर जा कर के डायरेक्टली वहाँ से भी इसको Purchase कर पाएंगे। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 में अगेन आपको 100 से 150 वर्ड्स में ही आंसर करना है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है।
इसका आंसर भी आपके सामने है। अभी बात करेंगे सिक्स नंबर के क्वेश्चन की, जिसका आंसर ज़्यादातर बच्चों को नहीं मिल पाता, लेकिन जब आप हमारे चैनल के थ्रू अपने असाइनमेंट बनाते हैं तो आपको छः के छः क्वेश्चन के आंसर मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ए ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है, इसका क्वेश्चन लिख के देन इसका आपको आंसर लिखना है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। सो विद दिस हमने यहाँ पर पूरा का पूरा असाइनमेंट देख लिया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी हेल्प हुई हो, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा ऐप को डाउनलोड कर लें, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you so much and good bye.